Hi, welcome to my channel. चलिए क्वेश्चन नंबर 19 सॉल्व करते हैं। The weight of a metal block of size 5 centimetre by 4 centimetre by 3 centimetre is 1 KG. तो वेट दे दिया है एक मेटल ब्लॉक का, ठीक है, जिसका डायमेंशन दिया हुआ है 5 सेंटीमीटर लेंथ है और ब्रेथ है आपका 4 सेंटीमीटर एंड हाइट है 3 सेंटीमीटर। अब इतने इतने लेंथ का, इतने ब्रेथ का और इतने हाइट का जो वेट है वो दे दिया है 1 केजी, ठीक है। तो पूछ रहा है कि find the weight of a block. तब एक और ब्लॉक का वेट बताइए ऑफ द सेम मेटल, जो कि सेम मेटल से बना है, जो प्रीवियस मेटल यहाँ पर यूज बना हुआ है उसी का मेटल का बना हुआ है ये भी, लेकिन साइज डिफरेंट है। साइज क्या है, यहाँ पर है 15 centimetre by 8 centimetre by 3 centimetre. इसका मतलब कि हम कैसे फाइंड करेंगे इसका वेट जब डिफरेंट साइज का दिया है तो। तो ऊपर जो दिया हुआ है साइज, यदि आपका उस मेटल ब्लॉक का साइज दिया हुआ है तो इसका वॉल्यूम निकाल सकते हैं आप, है कि नहीं। तो मतलब कि हम इसको सॉल्व करेंगे इस तरीके से। हम यहाँ पर यूज करेंगे यूनिटरी मेथड। कैसे यूज कर रहे हैं अब वही समझना है आपको, ध्यान दीजिएगा। वेट और दिया हुआ है यहाँ पर, ठीक है, तो लिख देंगे आप यहाँ पर कि weight of, weight of metal block, weight of a metal block having, अब यहाँ पे वॉल्यूम निकालेंगे पहले आप, ठीक है, यहाँ पर क्या करेंगे, वॉल्यूम निकालेंगे। तो weight of a metal block having volume, having volume कितना हो जाएगा, five into four into three, five into four into three multiply कर देंगे, इतना centimetre cube is equal to one K G, ठीक है। मैं क्या निकाल रहा हूँ यहाँ पर कि वेट मैंने लिख लिया वन के जी है, किसका, एक ऐसे ब्लॉक का जिसका वॉल्यूम दिया हुआ है five into four into three centimetre cube, okay. तो यहीं से हम लिख सकते हैं कि weight of a metal block having volume five four जा ट्वेंटी, मल्टीप्लाई कर दीजिए यहाँ पर कितना आ जाएगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री जा सिक्सटी, मीन्स सिक्सटी सेंटीमीटर क्यूब। मतलब इतना सेंटीमीटर क्यूब वाले वॉल्यूम का जो वेट है वो आपका है वन के जी, ठीक है, इतना क्लियर हो गया। अब हम यहाँ से निकाल लेंगे कि वन सेंटीमीटर क्यूब का, अब यहाँ लगाना है आपको unitary method, one centimetre cube का, क्यूब वाले वन सेंटीमीटर क्यूब वाले मेटल ब्लॉक का वेट कितना होगा। तो यहाँ से करेंगे क्या हम, बस हमें क्या करना है, बोथ साइड्स में सिक्सटी से डिवाइड कर देना है। तो हम लिख देंगे weight of metal block having volume one centimetre cube. देखिए यहाँ पर हम यूज कर रहे हैं यूनिटरी मेथड, ठीक है। तो वन सेंटीमीटर क्यूब का कितना होगा वेट, तो ये हो जाएगा वेट इसका वन अपान सिक्सटी के जी।
ठीक है, अब हमने वन सेंटीमीटर क्यूब का वॉल्यूम निकाल लिया, वेट निकाल लिया है। ठीक है, तो अब हमें निकालना पड़ेगा पहले जिस मेटल का, जिस मेटल का ये डिफरेंट दिया हुआ है डायमेंशन, उसका वॉल्यूम निकालना पड़ेगा और उस वॉल्यूम का वेट हम निकाल सकते हैं क्योंकि वन सेंटीमीटर क्यूब का हमें वेट पता हो गया है। तो अब यहाँ पर पहले निकाल लेंगे। सो पहले हम निकाल लेते हैं वॉल्यूम। ठीक है, volume of the block having size having size 15 centimeter by 8 centimeter by 3 centimeter, मतलब कि ये डायमेंशन का जो ब्लॉक है उसका वॉल्यूम कितना होगा, तो हम यहाँ से निकाल सकते हैं। क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे 15 इंटू एट इंटू थ्री, तो ये मिल जाएगा एट थ्री ट्वेंटी फोर, मतलब कि मिल जाएगा 15 मल्टीप्लाइड बाई ट्वेंटी फोर, और इसको सॉल्व करेंगे तो मिलेगा फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी का zero, six carry over, fifteen to जा thirty, thirty and six, thirty and six, thirty six, three hundred sixty centimetre cube. तो हमारा इतना वॉल्यूम आ गया, जो ब्लॉक यहाँ पर दिया हुआ है जिसका निकालना है उसका वॉल्यूम निकल गया है। ठीक है, अब यहाँ यूनिटरी मेथड का यूज करेंगे। हम जानते हैं कि वन सेंटीमीटर क्यूब वॉल्यूम का जो वेट होता है वो होता है वन अपॉन सिक्सटी के जी, तो उसी को लिख देंगे। सिंस we know that, ऊपर वाले से यहाँ से कि वेट ऑफ, हम जानते हैं कि weight of, weight of, weight of a block having volume, जिसका वॉल्यूम कितना हो, वन सेंटीमीटर क्यूब है। यदि एक ब्लॉक का वेट कितना है, वन सेंटीमीटर क्यूब का वॉल्यूम का यदि कोई ब्लॉक है तो उसका वेट है one upon sixty K G, one upon sixty K G, तब थ्री हंड्रेड सिक्सटी सेंटीमीटर क्यूब वाले वॉल्यूम का जो वेट होगा वो निकाल सकते हैं। It implies weight of a block having volume कितना, three hundred sixty centimetre cube equal to निकल जाएगा थ्री हंड्रेड सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे बस, क्योंकि यहाँ पर वन में मल्टीप्लाई किए हैं थ्री सिक्सटी से, तो इधर भी करना पड़ेगा थ्री सिक्सटी से, तो into one upon sixty K G. ठीक है, डिवाइड करते हैं तो जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, मीन्स निकल जाएगा आपका सिक्स के जी। ठीक है, क्योंकि सिक्स है यहाँ पर, वन है, six into one six K G होगा। तो यही है आपका रिक्वायर्ड वेट। तो लिख सकते हैं कि hence The required required weight of the block is equal to 3 is equal to 6 kg, right? And this is your answer. तो मतलब यहाँ पर करना क्या था एक्चुअली कि जो पहले जो डायमेंशन दिया हुआ है, जैसे 4 centimetre by 3 centimetre, sorry 5 centimetre by 4 centimetre by 3 centimetre का जो डायमेंशन का जो ब्लॉक दिया हुआ है उसका वेट दे दिया है 1 केजी। तो यहाँ से पहले आप वॉल्यूम निकाल करके, वॉल्यूम मैंने यहाँ पर निकाला है, देखिए 60 सेंटीमीटर क्यूब का वेट जो है 1 केजी है, तो 1 सेंटीमीटर क्यूब वाले ब्लॉक का कितना होगा वेट, वन अपॉन सिक्सटी के जी। तो अब जो इतना डायमेंशन का जो ब्लॉक है उसका वॉल्यूम हो गया 360 सेंटीमीटर क्यूब, तो 1 सेंटीमीटर क्यूब का जो वेट है वन अपॉन सिक्सटी के जी है, तो 360 सेंटीमीटर क्यूब का वेट कितना होगा, मल्टीप्लाई कर देंगे तो ऐसे निकल जाएगा 6 के जी। तो यहाँ पर मतलब मोस्टली यूज हुआ है यूनिटरी मेथड। तो यदि आप यूनिटरी मेथड जानते हैं तो सॉल्व कर सकते हैं बड़ी आसानी से, ठीक है। और उसी के अनुसार करना है बस 1 यूनिट। देखिए क्या करना होता है यूनिटरी मेथड में, आपको बस 1 यूनिट में निकालना होता है। तो हमने क्या किया, 60 सेंटीमीटर क्यूब का पता हो गया 1 केजी, तो 1 सेंटीमीटर क्यूब का हमने फाइंड कर लिया डिवाइड करके, ठीक है। अब 1 सेंटीमीटर का फाइंड हो गया तो अब चाहे जितना भी सेंटीमीटर क्यूब का निकालना हो वेट, वो निकल जाएगा मल्टीप्लाई करके, ठीक है। तो यहाँ पर 360 सेंटीमीटर क्यूब का निकालना था तो three sixty three sixty centimetre cube से मल्टीप्लाई कर दिया हमने बोथ साइड्स में, मल्टीप्लाई किया तो क्या मिल गया, ये वेट निकल गया 6 के जी। ओके, तो ये आंसर हो गया। तो मतलब ये आपको क्या करता है ना कि डिफरेंट क्वेश्चंस जो हैं आपको डिफरेंट तरीके से सोचने पर मजबूर करते हैं बस। तो आप जो है अलग-अलग तरीके से सोचेंगे, डिफरेंट पैटर्न्स आप अडेप्ट करेंगे और सोचेंगे कि क्या इसमें क्या है और कैसे जो मैं पढ़ा हूँ उसको कैसे इस्तेमाल कर सकता हूँ, तो बहुत आसान हो जाता है क्वेश्चन। ओके, तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो कोई भी डाउट होता है तो कमेंट जरूर लिखिएगा। आप जो है कमेंट कुछ करते रहिए ताकि मुझे भी थोड़ा सा इंस्पिरेशन मिले और मुझे अच्छा लगे, मैं और भी वीडियो बनाऊँ आपके लिए। तो अभी के लिए बाय, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बाय।